Hello my dear friends, आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे fuel system of diesel engine, यानी कि जो Diesel Engine है उसमें फ्यूल सिस्टम कैसा होता है। पेट्रोल इंजन का हमने पहला चैप्टर कर लिया है कंप्लीट। अगर आपने वीडियोस नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, आप देख सकते हो। तो शुरू करते हैं Introduction एंड हम डिस्कस करेंगे functional requirement of fuel injection system. तो Introduction में देखते हैं कि जो कि कंबशन जो होता है, ये कंप्रेशन इग्निशन यानी कि सीआई इंजन या फिर स्पार्क इग्निशन इंजन, दोनों में कंबशन जो रहेगी प्रोसेस कंबशन की वो रहेगी अलग रहेगी, दोनों में अलग होती है। जो एसआई इंजन होते हैं यानी कि जो स्पार्क इग्निशन इंजन होते हैं, पेट्रोल इंजन जो होते हैं, उसमें होमोजीनियस मिक्सचर फ्यूल वेपर का और एयर का नियरली साइकोमेट्रिक रेशियो होता है, उसको कंप्रेस किया जाता है कंप्रेशन स्ट्रोक में through the small compression ratio, यानी कि कम कंप्रेशन रेशियो में एयर प्लस फ्यूल मिक्सचर को इग्नाइट किया जाता है। Then जो मिक्सचर है इग्नाइट किया जाता है just before the end of the compression stroke by the electric spark plug, यानी कि स्पार्क प्लग की हेल्प से कंप्रेशन स्ट्रोक की शुरुआत में, यानी कि end of the compression stroke, यानी कि जब कंप्रेशन ख़त्म होने वाली होती है तो स्पार्क प्लग की हेल्प से स्पार्क प्रोड्यूस करी जाती है जो कि फ्यूल को बर्न करती है। Then जो इग्निशन शुरू हो जाता है, इग्निशन के बाद जो फ्लेम बनती है वो क्या होगी, वो आगे जाएगी, प्रोग्रेस करेगी through the air fuel mixture, जो एयर फ्यूल मिक्सचर है उसके अंदर चली जाएगी और जो इस वजह से इंटायर मिक्सचर यानी कि सारा जो मिक्सचर है एयर प्लस फ्यूल का वो सारा कंबस यानी कि सभी का कंबशन हो जाएगा। लेकिन जो कंप्रेशन इग्निशन इंजन होते हैं उसमें क्या किया जाता है, ओनली एयर सप्लाई करी जाती है इंजन सिलेंडर और ड्यूरिंग the suction stroke he supply करी जाती है। जो एयर को कंप्रेस किया जाता है through the large compression ratio, यानी कि twelve is to one to twenty two is to one ratio, यानी कि लार्ज कंप्रेशन रेशियो से कंप्रेस किया जाता है एयर को। जो ये लार्ज कंप्रेशन रेशियो होता है उसकी वजह से टेम्परेचर एंड प्रेशर इंक्रीज होता है according to the pressure compression ratio जितना होगा, यानी कि जितना कंप्रेशन रेशियो यूज़ करे जाएँगे उसी के अकॉर्डिंग जो टेम्परेचर एंड प्रेशर जो है वो इंक्रीज हो जाएगा। जो टेम्प जो प्रेशर है वो थर्टी यानी कि सेवेंटी बार तक हो सकता है, then temperature five hundred to seven hundred degree Celsius तक इंक्रीज हो जाएगा, हो सकता है according to the compression ratio. तो जितना भी high compression ratio fuel use करेंगे तो मे भी हो सकता है कि उसका प्रेशर और ज़्यादा इंक्रीज हो जाए, जैसे कि one ten to twelve two hundred bar तक भी हो सकता है। During the process of injection, यानी कि जब भी इंजेक्शन होता है फ्यूल को ब्रोकन किया जाता है, तोड़ा जाता है, उनको छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स यानी कि माइन्यूट से छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स में तोड़ा जाता है। जो ये ड्रॉपलेट्स होते हैं वेपोराइज हो जाते हैं। कब हो जाते हैं वेपोराइज? जब भी कंप्रे यानी कि जो भी कंप्रेशन रेशियो की वजह से जो एयर की हीट, एयर को हीट मिली है, यानी कि उसका टेम्परेचर एंड प्रेशर इंक्रीज हुआ तो उस वो हॉट होगी ना, हॉट एयर होगी तो हॉट एयर से हीट को लेके वेपोराइज हो जाएगा फ्यूल। तो जिस वजह से फ्यूल एयर प्लस जो फ्यूल मिक्सचर बन के बर्निंग होना शुरू हो जाएगी। जैसे जैसे बर्निंग शुरू होती है वेपोराइजेशन जो फ्यूल का वो ज़्यादा होता है, क्योंकि ज़्यादा हीट अवेलेबल होती है, क्योंकि कुछ तो बर्निंग की वजह से और कुछ कंप्रेशन की वजह से हो गई, तो इस वजह से एक्स्ट्रा इग्निशन सिस्टम की रिक्वायरमेंट नहीं होती है कंप्रेशन इग्निशन इंजन के अंदर। जो रिक्वायर्ड क्वांटिटी ऑफ फ्यूल है इस, उसको इंजेक्ट किया जाता है in a minimum possible time, यानी कि एक मिनिमम पॉसिबल टाइम में रिक्वायर्ड क्वांटिटी ऑफ फ्यूल की इंजेक्ट करी जाती है और इस तरीके से यूनिफॉर्म में डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है various part of the combustion chamber. तो इस तरीके से इंश्योरिटी होती है, कंप्लीट कंबशन हो जाता है फ्यूल का। तो इस तरीके से जो period between the injection and ignition of the fuel is known as delay period, यानी कि डिले पीरियड क्या होता है? Delay period is the time period between the injection and ignition. Injection जो फ्यूल इंजेक्ट हुआ है और इग्निशन के दौरान जो टाइम पीरियड होता है उनके बीच में, उसको डिले पीरियड बोलते हैं, क्योंकि कंप्रेशन हो रहा है, देन हमने फ्यूल को इंजेक्ट किया छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स में, तो एयर उसकी क्या करेगा, हीट को एब्जॉर्ब करेगा, यानी कि जो फ्यूल एयर की हीट को एब्जॉर्ब करेगा तो वो वेपोराइज होना शुरू हो जाएगा। देन उसके बाद वो कंबशन शुरू होगा, एकदम से नहीं होगा, पहले हीट लेगा फ्यूल, देन वेपोराइज होगा, देन उसके बाद कंबशन होगा। तो इस तरीके से जो इंजेक्शन और जो इग्निशन के बीच का जो टाइम पीरियड उसको डिले पीरियड बोलते हैं, जो कि लाई करता है between the point zero zero one two लेकर point zero zero two second according to the speed of the engine, speed के अकॉर्डिंग चेंज होता है ये। Therefore whole performance of engine is totally dependent on the delay period. Engine की परफॉर्मेंस पूरी डिपेंड होती है कि डिले पीरियड क्या है। अगर लेस डिले पीरियड है तो बेटर इंजन की परफॉर्मेंस होगी, ठीक है, यानी कि कम डिले पीरियड है तो उसकी परफॉर्मेंस अच्छी होगी। Functional requirement of fuel injection system, जो फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम है उसकी क्या रिक्वायरमेंट होती है, यानी कि प्रॉपर चलाने के लिए गुड परफॉर्मेंस इंजन की कुछ रिक्वायरमेंट होती है जो कि फ्यूल इंजेक्शन सिस्टम को पूरी करनी होती है। वो क्या हो गई, first of all the fuel should be introduce into the combustion chamber within a precisely defined period of cycle, यानी कि प्रिसाइजली बिल्कुल accurately defined period of cycle, यानी कि इस साइकिल के दौरान किस टाइम पर फ्यूल इंजेक्ट होगा कंबशन चैम्बर के अंदर, उसको एक बिल्कुल एक्यूरेटली एंड प्रिसाइजली डिफाइन होना है, तो उसी के अकॉर्डिंग फ्यूल सप्लाई किया जाता है। Then amount of fuel injected per cycle should be metered accurately, जो कितना अमाउंट फ्यूल इंजेक्ट होगा एक साइकिल में उसको भी मॉनिटर यानी कि मीटर उसको मापना ज़रूर होता है एक्यूरेटली कि कितना जाना चाहिए एक साइकिल के दौरान। The rate of injection should be such that the desired heat Release pattern is achieved during the combustion, यानी कि जिस तरीके से रेट ऑफ इंजेक्शन, यानी कि कितना रेट से इंजेक्शन करना है, यानी कि कितना टाइम में कितना फ्यूल इंजेक्ट करना है, इस तरीके से होना चाहिए कि डिज़ायर हीट रिलीज हो जाए, यानी कि जितनी हमें चाहिए उतनी हीट रिलीज हो जाए और मतलब कंबशन हो जाए, यानी कि जितना हमें चाहिए उतनी हीट रिलीज होके कंबशन हो जाए। इस तरीके से इंजेक्शन को रे-, के रेट को देखा जाता है। The injection fuel should be broken into very fine droplet, यानी कि जब भी फ्यूल, अ, को इंजेक्ट किया जाता है उन इंजेक्ट, इंजेक्शन के दौरान तो स्मॉल स्मॉल ड्रॉपलेट्स में, अ, यानी कि फाइन, अ, वेरी फाइन ड्रॉपलेट्स, ड्रॉपलेट्स में उसको भेजा जाता है, इंजेक्ट किया जाता है, क्योंकि जितना फाइन होगा, जितना पार्टिकल्स, अ, छोटे होंगे उतना ही स्पेस उनको ज़्यादा मिलेगा और कंबशन अच्छे से होगा। The fuel should be sprayed in such a manner that it result to rapid mixture of fuel and air. और जो मिक्सचर होता है उसको स्प्रे किया जाता है, इस तरीके से स्प्रे किया जाता है कि एक तो जल्दी से एक प्रॉपरली मिक्सिंग हो एयर और फ्यूल की, यानी कि जल्दी से और एक अच्छी तरीके से मिक्सिंग हो एयर एंड फ्यूल की। The beginning and end of the injection should be sharp, यानी कि जो बिगनिंग शुरुआत होती है और एंड होती है इंजेक्शन की वो शार्प होनी चाहिए, जल्दी जल्दी होना चाहिए। मतलब the quantity of fuel should be supplied to the all cylinder in a case of multi cylinder engine. अगर मान लो मल्टी सिलेंडर इंजन की बात करते हैं तो वहाँ पे जितनी क्वांटिटी यानी कि इक्वल क्वांटिटी सभी में, सभी सिलेंडर्स में सप्लाई होनी चाहिए जितना भी फ्यूल की रिक्वायरमेंट है। Injection timing should be change according to the load requirement and energy, जो भी स्पीड की, स्पीड के ऊपर डिपेंड करती है, यानी कि इंजेक्शन की टाइमिंग जो होती है वो चेंज कर सकते हैं, कितनी लोड की रिक्वायरमेंट है या एनर्जी की स्पीड क्या है, किस तरीके से स्पीड है। तो इस तरीके से इंजन की स्पीड के अकॉर्डिंग या फिर, अ, लोड की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग हम देख सकते हैं। तो ये था डिस्कशन, आई थिंक आपको हेल्पफुल लगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है शेयर ज़रूर करना। मिलेंगे एक और बेहतरीन वीडियो के साथ में, तब तक अपना ख्याल रखना। Have a nice day.